नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में प्रश्न तीन का भाग चार का हल करेंगे। इससे पहले भाग एक, दो और तीन नहीं देखें तो हमारे चैनल के प्ले लिस्ट पर जाके देख सकते हैं। देखिए इसमें क्या कहता है, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच रुपया तथा पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपया। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? देखिए इस प्रश्न को समझाने का कोशिश करते हैं। देखिए एक टैक्सी है, ठीक है। देखिए इस टैक्सी से आपको जाना है तो इसमें देखिए दो शर्त है। एक कहता है नियत भाड़ा है, यानी इसका फिक्स भाड़ा है। देखिए यानी इसमें बैठेंगे तो बैठने का आपको फिक्स भाड़ा लगेगा, ठीक है, नियत भाड़ा, इसको बोल देते हैं एक्स। और इसके बाद आप जितना दूर जाएंगे, ठीक है, यानी जितना किलोमीटर जाएंगे उसका अलग से भाड़ा लगेगा। तो देखिए प्रति किलोमीटर भाड़ा इसको वाई मान लेते हैं, ठीक है, यानी एक्स ये नियत भाड़ा, ये तो आपको यहाँ बैठने का लग जाएगा। इसके बाद जितना किलोमीटर जाएंगे प्रति किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर का वाई रुपया मान लेते हैं भाड़ा, ठीक है। तो देखिए यदि आपको दस किलोमीटर जाना है तो कितना भाड़ा देना होगा, तो देखिए एक्स रुपया ये नियत भाड़ा है, ये तो आपको लगेगा ही लगेगा, ठीक है। प्लस देखिए दस किलोमीटर जाना है तो देखिए दस गुना वाई, देखिए एक किलोमीटर का भाड़ा वाई रुपया माने तो दस गुना वाई हो जाएगा, ठीक है, यानी कुल इतना भाड़ा देना होगा दस किलोमीटर के लिए। यानी ये देखिए ये नियत भाड़ा, यानी इसमें जोड़ देंगे दस किलोमीटर दूरी का, यानी दस किलोमीटर जाने में इतना भाड़ा लगेगा, दस गुना वाई, ठीक है, और ये नियत भाड़ा यानी कुल भाड़ा इतना लग जाएगा। तो प्रश्न में दिया हुआ है देखिए दस किलोमीटर दूरी के लिए एक सौ पाँच रुपया, तो इतना बराबर लिखेंगे एक सौ पाँच। तो देखिए पहली स्थिति के अनुसार ये समीकरण प्राप्त हो गया, पहला समीकरण, ठीक है। अब देखिए दूसरी स्थिति के अनुसार पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपया। देखिए पंद्रह किलोमीटर जाएंगे, देखिए अब जितना भी जाएंगे दूर, दस किलोमीटर जाए, पंद्रह किलोमीटर या पच्चीस किलोमीटर, आपको ये नियत भाड़ा तो देना ही होगा, ठीक है, ये फिक्स भाड़ा, ये कितना है ये आगे आपको पता चल जाएगा। इसके बाद आपको जाना है पंद्रह किलोमीटर, तो ये पंद्रह गुना वाई हो जाएगा, यानी एक किलोमीटर का वाई माने तो पंद्रह किलोमीटर तो पंद्रह गुना वाई हो गया, और प्लस नियत भाड़ा यानी ये कुल भाड़ा हो गया, यानी पंद्रह किलोमीटर जाएंगे तो आपको इतना भाड़ा देना होगा। तो ये प्रश्न में दिया हुआ है एक सौ पचपन रुपया, ठीक है। तो इसको बोल देते हैं समीकरण दो। तो ये दो स्थिति के अनुसार ये दो समीकरण प्राप्त हो गया। तो देखिए इसको लिखेंगे कैसे, तो देखिए इसको इस प्रकार लिखना है। देखिए माना नियत भाड़ा एक्स रुपया, ठीक है, यानी ये फिक्स भाड़ा है, तथा प्रति किलोमीटर, यानी आप एक किलोमीटर सोच सकते हैं, ठीक है, यानी प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है, मान लेते हैं वाई रुपया, ठीक है। अब देखिए दी गई स्थिति के अनुसार, देखिए दी गई स्थिति के अनुसार, देखिए इसको लिख देंगे, ठीक है, है देखिए नियत भाड़ा प्लस दस किलोमीटर दूरी का, यानी ये हो जाएगा दस वाई, ठीक है, बराबर एक सौ पाँच, ये पहला समीकरण, और x प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन, इसको बोल देते हैं समीकरण दो। तो देखिए दी गई स्थिति के अनुसार, यानी देखिए प्रश्न में दी गई स्थिति के अनुसार ये दो समीकरण प्राप्त हो गया। आप चाहे तो यहाँ लिख सकते हैं दी गई शर्त के अनुसार, दी गई शर्तानुसार या प्रश्नानुसार भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए प्रश्न में क्या बोला है, देखिए प्रश्न में कहता है रैखिक समीकरण युग्म बनाइए। युग्म मतलब क्या होता है, जोड़ा। तो देखिए रैखिक समीकरण का युग्म बना दिए, ठीक है। अब कहता है इसको देखिए प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल कीजिए। तो देखिए इसको प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल करेंगे। तो देखिए समीकरण एक या दो दोनों में से किसी एक समीकरण को लेना है, ठीक है, और x या y दोनों में किसी एक चर का मान निकालना है। तो हम समीकरण एक ले लेते हैं। अब अपनी इच्छा अनुसार से समीकरण एक या दो ले सकते हैं, ठीक है। तो देखिए समीकरण एक से एक में दिया हुआ देखिए x प्लस दस वाई बराबर एक सौ पाँच। तो देखिए इसको इधर ले आएंगे तो एक सौ पाँच माइनस दस वाई, तो x का मान निकल गया इतना, ठीक है। अब देखिए इस x का मान को समीकरण एक में रखेंगे, देखिए सॉरी समीकरण दो में रखेंगे। देखिए समीकरण एक से x का मान निकाले हैं तो समीकरण एक में नहीं रखना, ठीक है, समीकरण दो में रखेंगे। तो देखिए x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर रखने पर या आप लिख सकते हैं प्रतिस्थापित करने पर, ठीक है। तो देखिए यहाँ रख देंगे x के जगह एक सौ पाँच माइनस दस वाई प्लस, देखिए इस x के जगह इसको रख दिए, अब यहाँ लिखेंगे पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन, ठीक है। अब देखिए एक सौ पाँच वाई, देखिए पंद्रह में दस घट जाएगा तो ये कितना बचेगा, पाँच वाई बराबर एक सौ पचपन। अब देखिए इसको इधर ले आएंगे तो देखिए एक सौ पचपन में एक सौ पाँच घटाएंगे तो कितना बचेगा, तो देखिए एक सौ पचपन में एक सौ पाँच घटाएंगे तो ये पचास बच जाएगा, और ये गुना में तो इधर लाके ये बट्टे में इसको काटेंगे दस पचे पचास, ठीक है। तो देखिए y बराबर कितना आ गया, दस, ठीक है। तो देखिए y क्या माने यहाँ, प्रति किलोमीटर भाड़ा, ठीक है, यानी दस रुपया प्रति किलोमीटर भाड़ा है, ठीक है। Y का मान निकल गया। अब x का मान निकालेंगे यानी नियत भाड़ा। तो देखिए x का मान निकालने के समीकरण एक में भी मान रख सकते हैं y का, या समीकरण दो में भी रख सकते हैं, या इसमें देखिए इसको बोल देते हैं समीकरण तीन, ठीक है। तो y का मान समीकरण तीन में रख देंगे। तो देखिए यहाँ लिखेंगे y का मान समीकरण तीन में रखने पर, या आप लिख सकते हैं प्रतिस्थापित करने पर। तो देखिए एक सौ पाँच और ये दस, y का मान कितना निकला दस, तो यहाँ लिखेंगे दस, ठीक है। तो देखिए ये कितना हो गया एक सौ, इसमें घटाएंगे तो पाँच, तो x का मान कितना आ गया पाँच। तो नियत भाड़ा देखिए, नियत भाड़ा है x, x माने तो नियत भाड़ा पाँच रुपया आ गया। तो देखिए इसको थोड़ा चेक भी कर लेते हैं। जैसे ये नियत भाड़ा है पाँच रुपया, ठीक है, पाँच रुपया तो आपको लगेगा ही, आप चाहे एक किलोमीटर जाएं या दस किलोमीटर जाएंगे, ठीक है, या पचास किलोमीटर जाएंगे। इसके बाद देखिए और ये दस, y का मान कितना अभी निकालें दस, तो देखिए ये कितना आ जाएगा दस दशमलव एक सौ। देखिए तो ये कितना हो गया एक सौ पाँच और ये देखिए एक सौ पाँच, तो दोनों तरफ बराबर हो गया, यानी ये समीकरण संतुष्ट हो गया, ठीक है। देखिए उसी प्रकार यहाँ भी रखेंगे पाँच और यहाँ देखिए दस रखेंगे तो पंद्रह दशमलव डेढ़ सौ और पाँच जोड़ेंगे एक सौ पचपन हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये आंसर सही निकला है, ठीक है, यानी समीकरण संतुष्ट हो रहा है। अब देखिए इसमें क्या पूछा है, नियत भाड़ा, तो देखिए यहाँ लिखेंगे अतः नियत भाड़ा यानी जो फिक्स भाड़ा है कितना निकला? पाँच रुपया, ठीक है। तथा प्रति किलोमीटर यानी प्रति किलो यानी एक किलोमीटर का कितना? प्रति किलोमीटर भाड़ा ये निकला दस रुपया, ठीक है। अब देखिए देखिए प्रश्न में क्या कह रहा है, पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? तो देखिए पच्चीस किलोमीटर, देखिए पच्चीस किलोमीटर की यात्रा के लिए भाड़ा, देखिए नियत भाड़ा कितना है? पाँच रुपया, ठीक है। देखिए एक्स का मान कितना है? पाँच, और पच्चीस किलोमीटर जाना है तो पच्चीस और प्रति किलोमीटर कितना है? दस, तो ये कितना निकल गया? देखिए दो सौ पचास, ये दो सौ पचपन आ गया, ठीक है। यानी पच्चीस किलोमीटर यात्रा के लिए भाड़ा कितना देना होगा? दो सौ पचपन रुपया। तो आपको देखिए इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं। देखिए प्रश्न में क्या बोला है, देखिए देखिए एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा के लिए कितना भाड़ा देना होगा? तो आप इस प्रकार लिख सकते हैं, अतः एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए दो सौ पचपन रुपया देना होगा, ठीक है। ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।